तो चले स्टार्ट करते हैं डेली यूज सेंटेंस का आज का ये वीडियो आज अगेर हम कुछ कॉमन सेंटेंस देखने वाले हैं जिने आप अपने लाइप में यूज करते हैं तुम्हारी आउकात क्या है वाट इस यो स्टेटस नेक्स सेंटेंस है मुझे घबरहाट हो रही है आप उस वीडियो को भी वाच करके एन एक्जाइटी के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं अब अगला सेंटेंस है अपनी भडास मत निकालो Don't voice your frustration Don't voice your frustration Next sentence है तुम इतना क्यों सोचते हो Why do you think so much Why do you think so much इस तरह के हम और भी sentences देख सकते हैं जैसे तुम इतना क्यों बोलते हो Why do you speak so much Why do you speak so much इस तरह के sentences हम काफी ज़्यादा यूज करते हैं इस तरह के sentences पे हमने एक separate video बना रखा है जिसका link आपको आई बटन में दीख रहा है तो इस वीडियो का finish होने के बाद आप उस वीडियो को भी watch कर सकते हैं और इस तरह के sentences को किस तरह से हमको बोलना है ओ आप perfect कर सकते हैं अगला sentence है भगवान की यही इच्छा है अगला sentence है धैरी रखो यहां आप keep patience की जगा पे have patience का भी यूज कर सकते हैं जाहिर सी बात है अंडे उबाल दो boil the eggs दोबारा नहीं do not again यहां आप do को skip भी कर सकते हैं और कह सकते हैं not again next sentence है उसे समझाने की कोई ज़रत नहीं है no need to convince him no need to convince him सोर मत करो don't make a noise don't make a noise पागल मत बनो don't be silly don't be silly बहुत अच्छे well done well done अगला sentence है मेरा यह मतलब नहीं है I don't mean it I don't mean it इसको आप past में भी यूज करते हैं जैसे मेरा यह मतलब नहीं था तो इसके लिए हम यूज करेंगे I didn't mean it I didn't mean it next sentence है क्या मैं वज़ा जान सकता हूँ Can I know the reason Can I know the reason तो यह थे हमारे आज के sentences अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज हिट लाइक बटन और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कंसिडर सब्सक्राइब थैंक्स पर वाचिंग